हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Varsha Maths Classes पर। तो topology में हमने डिराइव्ड सेट कर लिया था, अब उसका एक एग्जांपल से उसको बहुत अच्छे से क्लियर कर लेते हैं। डिराइव्ड सेट क्या था? Set of all limit points is called the derived set. अब देखो एक्स हमें दे रखा है, A B C topological space हमें दे रखा है, and tau is equals to phi x A comma B comma A B, ये हमें topology दे रखी है। Then find the derived set of all subsets of X. X के सारे सबसेट्स का हमें डिराइव्ड सेट निकालना है। एक्स के सबसेट्स कौन कौन से होंगे? Phi A B C, A B, B C और A C and X itself. ये हमारे पास एट सबसेट्स होंगे, तो एक एक करके उन सभी का डिराइव्ड सेट निकालते हैं। First we find the derived set of A. पहले हम ए का डिराइव्ड सेट निकालेंगे। तो ए को हमने ओपन सेट मान लेते हैं, मतलब ए को एक सेट का नाम दे देते हैं, capital A is equals to small A. तो अभी हमें ए का वो निकालना है derived set. We assert that neither A nor B is a limit point of A, की इस ए का ना तो ए लिमिट पॉइंट होगा ना बी होगा। तो कैसे देखो, एक बार तो हम चेक करेंगे कि इस ए का लिमिट पॉइंट ए है या नहीं है, एक बार बी है या नहीं है, एक बार सी है या नहीं है। तो एक एक करके इसके लिमिट पॉइंट्स चेक करेंगे। फर्स्टली वी विल, पहले हम देखेंगे कि ए इसका लिमिट पॉइंट है या नहीं। So since X is an open set, तो ए, एक साइड तो हम देखो ये डेफिनेशन होती थी ना E intersection G minus X, तो एक्स लिमिट पॉइंट होता था ई का। तो हमें ए के लिमिट पॉइंट्स निकालने हैं, तो इस ई के प्लेस पर तो ए फिक्स रहेगा और जो जी ओपन सेट्स होते थे ये हम topology से लेंगे। एक एक करके जैसे भी हमें नीड रहेगी ऐसे। अभी हमें ए का निकालना है तो यहाँ पे कैपिटल ए तो फिक्स रहेगा। सो ए इंटरसेक्शन एक्स हमारे पास ओपन सेट, इस ए का ओपन सेट निकालना है तो कौन कौन से हैं जो इस ए को कंटेन कर रहे होंगे? एक्स भी है, ए बी है, ए बी, ए बी भी है, पर यहाँ पे हम लेके चल रहे हैं X. Since X is an open set containing A, A को कंटेन कर रहा है ओपन सेट है हमारे पास, सच that ई के प्लेस पर ए ओपन सेट चाहिए था वो मिल गया एक्स, और ए का निकाल रहे हैं तो माइनस ए। इस एक्स के अंदर हमारे पास वो ए बी सी ऐसे सारे होंगे, A B C minus A कर देंगे तो हमें मिलेगा बी सी, और जब ए के साथ इंटरसेक्शन करेंगे बी सी का ए क्या है स्मॉल ए, तो A intersection B C phi मिलेगा, तो इसलिए ए तो लिमिट पॉइंट नहीं है इस कैपिटल ए का। So A is not a limit point of A. अब देख लेते हैं क्या बी लिमिट पॉइंट है इस, इस ए का, तो ये ए तो फिक्स रहेगा। अब इस बी के लिए एक ओपन सेट चाहिए, वो ओपन सेट अब यहाँ से लेंगे, फिर क्या है बी कंटेन कर रहा है बी को, तो ओपन सेट हमारे पास यहाँ बी हो जाएगा। Also B is an open set containing B such that A intersection B minus B, open set B था और चेक कर रहे हैं कि क्या बी बी हमारे पास लिमिट पॉइंट है इस कैपिटल ए का, तो इसलिए यहाँ पे बी, बी में से बी गया तो फाइव, तो ए इंटरसेक्शन फाइव हो जाएगा फाइव, उसका मतलब बी भी लिमिट पॉइंट नहीं है ए का। अब देखेंगे क्या सी लिमिट पॉइंट है ए का, तो सी के लिए अब ओपन सेट चाहिएगा, सी के लिए ओपन सेट एक्स होगा, तो A intersection X minus C करेंगे।
देखो so B is not a limit point of A finally X is the only open set containing C हम सी के लिए देख रहे हैं तो एक्स ओनली ओपन सेट है जो सी को कंटेन कर रहा है। एंड अब लिमिट पॉइंट की डेफिनेशन लगाओ। ए ए तो फिक्स ही रखना था ए इंटरसेक्शन एक्स एक्स हमें ओपन सेट मिला था और सी के लिए देख रहे हैं तो माइनस सी एक्स हमारे पास ए बी सी है। ए बी सी में से जब हम सी को रिमूव कर देंगे तो ए बी बचेगा तो A intersection A B A क्या था? ए था तो ए इंटरसेक्शन ए बी क्या मिल जाएगा हमें? A which is not equal to phi तो इसका मतलब यहाँ पे तो हमें नॉट इक्वल टू फाइव मिला है तो सी लिमिट पॉइंट है ए का। So C is a limit point of A thus derived set of A is equals to C. तो यहाँ से सी हमारे पास लिमिट पॉइंट है ए का, तो इसलिए डिराइव्ड सेट ऑफ ए में हमें क्या मिलेगा? बस सी, क्योंकि सी ही इसका लिमिट पॉइंट मिला था। Hence derived set of singleton A मतलब इस सबसेट ए का डिराइव्ड सेट है हमारे पास सी। अब देखते हैं कि बी के क्या डिराइव्ड सेट्स होंगे। तो कैपिटल बी हमने ले लिया स्मॉल बी के इक्वल। अब इस बी के हमें डिराइव्ड सेट्स निकालने हैं। सिंस पहले देखेंगे कि, कि क्या ए डिराइव्ड सेट है बी का, अगर नहीं होगा तो फिर देखेंगे क्या बी डिराइव्ड सेट है इस बी का, फिर चेक करेंगे क्या सी डिराइव्ड सेट है बी का। सो देखो सिंस ए is an, पहले ए के लिए देख रहे हैं क्या ए डिराइव्ड सेट है बी का। Since A is an open set containing A, कि ए हमारे पास ओपन सेट चाहिए लिमिट पॉइंट की डेफिनेशन के लिए, तो वो ओपन सेट क्या मिला है यहाँ पे A containing A such that, अब ये बी यहाँ पे फिक्स रहेगा क्योंकि इसके हम डिराइव्ड सेट्स निकाल रहे हैं। तो बी इंटरसेक्शन ए, ए हमें ओपन सेट मिला है ए के लिए, तो क्योंकि इस ए के निकाल रहे, मतलब इस बी के निकाल रहे हैं कि क्या ए है इसका लिमिट पॉइंट, तो ए को लिमिट पॉइंट दिखाने के लिए यहाँ पे माइनस ए किया, ए माइनस ए करेंगे phi, B intersection phi is phi, so A is not a limit point of B, तो ए तो हमारे पास बी का लिमिट पॉइंट नहीं है क्योंकि ये फाई के इक्वल मिला है। नेक्स्ट देखते हैं क्या बी लिमिट पॉइंट है इस बी का, तो ओपन सेट चाहिए फिर से बी के लिए। अब बी ही ओपन सेट है हमारे पास। ओपन सेट हम कहाँ से ले रहे हैं, इस टोपोलॉजी से ले रहे हैं जो हमें दे रखी थी। तो बी हमारे पास ओपन सेट है जो बी को कंटेन कर रहा है, ए बी भी है, एक्स भी है, पर हम यहाँ पे बी लेट करके चल रहे हैं, आप ए बी या एक्स भी लेट कर सकते हो। Since B is an open set containing B such that B intersection B minus B, अब इस बी को चेक कर रहे थे कि क्या बी का है, अब देखो बी में से बी जाएगा तो phi, B intersection phi is phi, तो बी लिमिट पॉइंट नहीं है बी का, so B is not a limit point of B. Now check करते हैं कि क्या सी लिमिट पॉइंट है इस बी का। So finally X is the only open set containing C, C के लिए ओपन सेट क्या मिला है हमें X, such that B intersection X minus C, तो एक्स क्या थे A B C, A B C में तो सी जाएगा तो क्या बचेगा हमारे पास A B, so B intersection B, क्योंकि ये बी था हमारे पास B, so B intersection A B is equals to B मिल जाएगा हमें, which is not equals to phi, not equals to phi, तो इसका मतलब सी लिमिट पॉइंट है बी का, so C is a limit point of B, hence derived set of B is equals to C.
तो बी के हमें डिराइव्ड सेट में क्या मिला है? सी, क्योंकि बस सी ही इसका लिमिट पॉइंट था। That is derived set of this singleton B, मतलब कि सबसेट बी का हमारे पास डिराइव्ड सेट क्या है? सी। और चेक करते हैं कि सी के क्या लिमिट पॉइंट्स होंगे। सी हमने क्या लिया है? सी। तो देखो क्या होंगे इसके डिराइव्ड सेट्स। डिराइव्ड सेट मतलब सी का क्या होगा? Then A is not a limit point of C, कि ए तो इसका लिमिट पॉइंट नहीं है, क्यों नहीं है देख लेते हैं। तो अब सी फिक्स रहेगा हमारे पास और ये ओपन सेट्स हमें चाहिए और जिनका हम निकाल रहे होंगे वो ले लेंगे, ठीक है। तो अब चेक कर रहे हैं कि क्या ए लिमिट पॉइंट है सी का। तो देखो ए के लिए ओपन सेट ए है हमारे पास, singleton A is the open set containing A such that, ये सी फिक्स रहेगा, सी इंटरसेक्शन ये open set A minus, check कर रहे हैं कि क्या ए लिमिट पॉइंट है तो ये ए लिख लिया है, यहाँ ए में से ए गया तो phi, C intersection phi is equals to phi, तो इसका मतलब ए लिमिट पॉइंट नहीं है सी का, ए लिमिट पॉइंट नहीं है सी का। तो चेक करते हैं कि क्या बी लिमिट पॉइंट है, B is also not a limit point of C since, क्योंकि देखो बी के लिए ओपन सेट क्या है, बी है, singleton B is an open set containing B such that C intersection B minus B is equals to phi, ये भी हमें फाई मिल रहा है तो इसका मतलब बी लिमिट पॉइंट नहीं है सी का। Now we will check whether C is a limit point of C. तो देखो C is not a limit point of C since X is an open set, कि सी के लिए क्या ओपन सेट है हमारे पास, X containing C such that C intersection X minus C. हम चेक कर रहे हैं कि क्या सी लिमिट पॉइंट है और इसके लिए ओपन सेट एक्स लिया है हमने, तो एक्स क्या होगा ए बी सी, उसमें से सी गया तो मतलब बचा ए बी, तो सी इंटरसेक्शन ए बी कुछ मिलेगा ही नहीं, तो इसलिए फाई, तो इसका मतलब सी भी लिमिट पॉइंट नहीं है सी का। So derived set of C is equals to phi, तो इसलिए इसके लिमिट पॉइंट मतलब इसका एक भी लिमिट पॉइंट नहीं मिला, तो इसकी डिराइव्ड सेट में हमारे पास फाइव एलिमेंट्स होंगे। That is derived set of C is equals to phi. तो हमें कुछ तो मिल गए, डिराइव्ड सेट ऑफ फाई हो गया phi, derived set of A हो गया C, derived set of B हो गया C, derived set of C है हमारे पास फाई। अब हमारे पास चार सेट्स और सब सेट्स और बचे, एक तो है ए बी, एक बी सी, एक ए सी और एक एक्स इटसेल्फ। तो derived set of A B निकालेंगे तो उसे हम ऐसे लिख सकते हैं, हमने फोर्थ डिराइव्ड सेट की जो वो की थी प्रॉपर्टीज, उनमें फोर्थ प्रॉपर्टी थी the derived set of A B is equals to derived set of A union derived set of B. Derived set of A है C union derived set of B भी है C, C union C is equals to C, तो derived set of A B हो गया C. Derived set of B C क्या हो जाएगा, derived set of B union derived set of C, derived set of B है हमारे पास सी और ये है फाई, तो C union phi is equals to C. So derived set of B C हो गया सी। नेक्स्ट है derived set of C A, इसको कैसे लिख सकते हैं, derived set of C union derived set of A. तो डिराइव्ड सेट ऑफ सी क्या है phi, derived set of A क्या है सी, यानी ए you, phi union C क्या मिल जाएगा सी।
नेक्स्ट है ड्राइव सेट ऑफ एक्स, इसको कैसे लिख सकते हैं, derived set of A B union derived set of A C. फिर इसको again derived set of A B क्या है हमारे पास, सी है, तो C union phi is equals to C. तो ये सारे के सारे हमारे पास आठों के आठों सबसेट्स के ड्राइव्ड सेट मिल चुके हैं। ऐसे हम किसी का भी ड्राइव्ड सेट निकाल सकते हैं। ये आपको एक एक्सरसाइज के लिए दे रखा है, इसको सॉल्व करके देख लेना कि X equals to A B C है, टाउ हमें दे रखा है phi X A comma B C, तो इसके सारे के सारे सबसेट्स के एट सबसेट्स होंगे, वही phi A B C, A B B C और ए सी और एक्स। तो उन सभी के ड्राइव सेट्स निकाल के देख लेना, क्या यही आते हैं आपको, बता देना कमेंट में। Thank you.